मुसा वाले के बाद अब सल्मान खान की बारी कौन है सल्मान खान की चान का प्यासा? सल्मान को मिली धमकी भरी चिट्ठी में आखिर क्या लिखा है? पिश्नोई क्यूं सल्मान खान को उतारना चाहता है? मौत के घाट किसने कहा क्यूं कहा और कौन है वो जिसने दी सल्मान खान को धम की आज हर किसी की जुबान पर बस एक ही सवाल है इस सवाल का जवाब तलाशे लेकिन उससे पहले थोड़ा फ्लेश बैक में चलना होगा मुसा वाले की कोलियों से भून कर हत्या कर दी गई हत्या किसने की क्योंकि ये अभी भी राज ही बना हुआ है मगर मुसा वाले की हत्या के बाद अब एक नई मिस्ट्री सबके होश वाक्ता कर रही है अब एक चिठ्थी ने मानो निया भूचाल ला दिया है जानते हैं क्यों? क्योंकि ये चिठी, फिल्म इंडरस्टी के बिग बॉस कहे जाने वारे सलमान खान के पिता सलीम खान को मिली है अब ये भी जान लीजे, ऐसा क्या लिखा था? इस खट में कि आज हर कोई ये सवाल कर रहा है कि मुसा वाले की तरहा सलमान को भी मौत के खाट उतारने की तैयारी की जा रही है इस खट में लिखा है, जल्दी सलमान खान को भी मुसा वाले कर दिया जाएगा आपको बता दे कि खट सल्मान खान के पिता को मिला है खट महां मिला जहां वो रोज मौर्निंग वॉक के लिए जाते थे उस खट में सल्मान खान ही नहीं बलकि उनके पिता को भी जान से मारने की धमकी दी गई है फिल्हाल मुंबई पुलिस ने मामला दर्च कर लिया है लेकिन सवाल उखता है कि आखिर सल्मान खान चर्चा में क्यों है आखिर कार मुसा वाले और सल्मान खान को एक ही कतार में लाकर क्यों खड़ा कर दिया है सल्मान खान का दुश्मन और मूसा वाले का दुश्मन क्या एक ही है यकीनन सवाल बड़ा है और इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको 2 अक्तूबर 1998 की तारीक को याद करना होगा ये वही तारीक थी जब सल्मान खान ने काले हिरन की हत्या का इल्जाम झेला और ये तो जग जाहिर है कि विश्माज समाज के लिए काले हिरन किसी पूजनिये से कम नहीं होते और इसी समाज से आता है खुखार गैंस्टर लोरिस विश्माज ने उसी समय अलान कर दिया था कि वो सल्मान खान को छोड़ेगा नहीं यही कारण है कि उसने अपने गुर्गे से कई बार सल्मान खान की राकी तक करवाई लेकिन काम्यावी नहीं मिली और हाली में मूसा वाले की हत्या के बाद लोरिस विश्माज पर शक्त की सुई आका टिकी हुई है ऐसे में अब सल्मान खान को मिली ये धमकी एक बार फिर से लोरिस विश्माज को इस विवाद के केंदर में लाकर खड़ा कर चुकी है लॉरिस पिशनोई के हौसले तो इतने बुलंद हैं कि उसने 2018 में कोट के बाहर ही सलमान खान को मीडिया के सामने घुले आम धमकी दी थी कि वो सलमान खान को छोड़ेगा नहीं एक शार्फ शूटर को सुपारी देने तक की बात सामने आई आईए जानते हैं कौन है वो शार्फ शूटर जिसे लॉरिस बिशनोई ने बकाईदा सुपारी दी थी लॉरिस बिशनोई ने कहते हैं सलमान खान की सुपारी संपत महरा को दी थी ये बात पुरानी है लेकिन इसकी चर्चा करना जरूरी है संपत महरा ने सल्मान खान का फैन बनके खूफिया अंदाज में सल्मान को मारने की साजिश तक रख दी थी कहने वाले कहते हैं वो सल्मान के घर तक पहुत गया था सल्मान खान अपने फैन से कितनी दूरी से मिलते हैं उसका हिसाब भी उसने लगा लिया था ताकि हत्यारों को तैयार किया जा सके लेकिन वो किसी और मामले में पुलिस के हत्ते चड़ गया और उसके मनसूबे धरे के धरे रह गए खैर ये धमकी किसी की शरारत है या फिर वाकई में सलमान खत्रे में है खैर पुलिस दफ्तीश में जुटी है आने वाले वक्त में लगता है बहुत चल्ब बहुत बड़े खुलासे होने वाले हैं Bureau Report, News World India